Hello friends, welcome to our new video of Jai Prakash Associates. Friends, जैसे कि मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया है jp associates के बारे में टाइम टू टाइम सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा। तो फ्रेंड्स, कल का ही अपडेट आया है जहाँ पे क्वार्टर रिजल्ट्स इनके अनाउंस हुए और क्या हुआ देखिए आप यहाँ पे। Jaiprakash Associates reports consolidated net loss of 1023.44 crore in June 2024 quarter. Friends, जून 2023 में सिर्फ 180.80 करोड़ का नेट लॉस था, जो अभी 1023.44 करोड़ का हुआ है। काफ़ी ज़्यादा लॉस में है कंपनी और इसके अगेंस्ट जो है एनसीएलटी में जो है कुछ केसेस फाइल की गई थी पेमेंट ड्यू के लिए और उसी की वजह से ये कंपनी हमें जो है शेयर मार्केट से डिलिस्टेड होते हुए नजर आई है। फ्रेंड्स, डेफिनेटली जयप्रकाश एसोसिएट्स के बारे में जो हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग है, बिकॉज प्रमोटर ग्रुप नहीं चाहता था कि कंपनी डिफॉल्टर्स में जाए या एनसीएलटी में जाए। वो चाहते थे कि वो कंपनी को कहीं ना कहीं जो है इस संकट से बाहर निकाले, बट ऐसा नहीं हुआ। तो क्या उसके इंपॉर्टेंट अपडेट रिलेटेड वो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखिए जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है, जिसमें अगर आप देखोगे तो प्रमोटर की होल्डिंग 30.04% है। फ्रेंड्स, जनरली जो भी कंपनीज हमें शेयर मार्केट में से डीलिस्ट होती हुई नजर आती है उनमें आइदर प्रमोटर ग्रुप का होल्डिंग काफ़ी कम होता है। यहाँ पे काफ़ी अच्छा प्रमोटर ग्रुप का होल्डिंग है और प्रमोटर ने 29.97 से होल्डिंग बढ़ा के 30.04 कर दी थे जून क्वार्टर में। उसके बावजूद जो है यहाँ पे हमें यहाँ पे शेयर डिलिस्ट होता हुआ दिखा, यानी मार्केट में अभी वो दिख नहीं रहा है। म्यूचुअल फंड्स जो है उन्होंने भी उनकी होल्डिंग बढ़ाई थी और म्यूचुअल फंड्स के जो नंबर्स थे वो अनचेंज थे। बट अदर हैंड अगर हम देखेंगे एफ आई एस की तरफ से हमें थोड़ी सेलिंग देखने को मिली थी स्टॉक में। तो ये स्टॉक 30.04 और उसके बावजूद प्रमोटर ग्रुप ने होल्डिंग बढ़ाने के बावजूद जो है मार्केट से डीलिस्ट हुआ। क्यों हुआ और क्या रिसेंट अपडेट्स है वो आप सबको मैंने टाइम टू टाइम शेयर किए हैं, आप मेरे प्रीवियस वीडियोस देख सकते हो। बट रिसेंट के क्या अपडेट्स है वो मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो दो रिसेंट के बहुत बड़े अपडेट्स है। एक सबसे पहला क्वार्टर रिजल्ट्स में काफ़ी बड़ा नेट लॉस हुआ, लेकिन यहाँ पे आप देखिए Jaiprakash associate corporate insolvency resolution process, process जो है list of creditors, list of creditors में अगर हम बात करेंगे एस बी आई आता है, आई सी आई सी आई आता है, इनकी तरफ से जो है इस पर्टिकुलर कंपनी को जो है सी I R P में जो है पुल किया गया है, यानी कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी में, और वहाँ पे अभी सुनवाई होने वाली है, उसी की वजह से ये सारी चीज़ें हो रही है। And the reason is disclosure of default of payment, interest, repayment of principal amount on loans from banks of financial institutions. तो यहाँ पे जो रीपेमेंट है वो कंपनी करने में अभी सक्षम नहीं है, करे भी करेगी भी तो कैसे, बिकॉज नेट लॉसेस ही इतना ज़्यादा बढ़ चुके हैं और यही सारी रीजंस हैं कि कंपनी जो है हमें डीलिस्ट होती हुई नज़र आई है। बट फ्रेंड्स, यहाँ पे कंपनी के प्रमोटर ग्रुप की तरफ से कोई अगर मैजिक करने में वो संभव होते हैं या पॉसिबली वो कोई मैजिक करते हैं जो इस कंपनी को एनसीएलटी से बाहर लेके आते हैं, तो इस पर्टिकुलर शेयर में फिर काफ़ी अच्छी तेज़ी आएगी। बट वो होना काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे रिस्की लग रहा है और जब भी ऐसा कुछ किसी स्टॉक में होता है तो मेरा पर्सनल सजेशन ये होता है फ्रेंड्स, वो particular stock high risk and high reward के स्टेट में जाता है। जब भी भी इस स्टेट में कोई स्टॉक जाता है तो आई थिंक रिटेल इन्वेस्टर्स ने इसमें जो है सिर्फ देखने का काम करना चाहिए, बिकॉज यहाँ पे अगर आप कोई अच्छा अमाउंट और बड़ा अमाउंट डाल देते हो तो वो अमाउंट काफ़ी ज़्यादा रिस्की हो सकता है आपके ओवरऑल जर्नी के लिए शेयर मार्केट की। तो यही मेरा पर्सनल व्यू है फ्रेंड्स। आपको क्या लगता है jp associates के बारे में क्या होने वाला है आने वाले समय में, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए। Thank you for watching this video.